दोस्तों नमस्कार आप देख रहे हैं खेल धावा और मैं हूँ नमीज चंद मनोज उडिशा के खिलाप पटना के मोईलूलक स्टेडियम में खेले जा रहे कुछ बिहार ट्रोफी अंडर 19 मेंस मल्टी डेज क्रिकेट टूर्णामेट में बिहार ने अपनी पहली पारी में खराब सुलवात के बार हर्सित आनंद के नावाद 74 रन और बिराट पांडे के 45 रनों दूसरे दिन का खेल समाप्थ होने तक 72 ओवर में 9 विकेट पर 180 रन बना लिये हैं पहली पारी के अधार पर बिहार अभी उडिशा से 80 रन से पीछे है उडिशा की पहली पारी 265 रन पर समाप्थ हो गई उडिशा की टीम पहले दिन के 8 विकेट पर 237 रन से आगे खेलते हुए 38 रन जोड़ कर आउट हो गई पटना के मोहिलो के स्टेडियम में खेले जा रही इस मुकाबले में बिहार की पारी की सुरुआत खराब रही शलामी बलेबाज राम सुरेश सूरी और कुमार सुरेश शस्ते में आउट हो गए कुमार सुरेश बिना खाता खोले और राम सुरेश सूरी 8 रन बना कर पवेलियल नोटे कफ्तान आयूश आनंद भी खाता नहीं खुल पाए 8 रन पर बिहार के 3 विकेट गिर चुके थे लड़कराती पारी को बिराट पांडे और अनिमेश कुमार ने शम्हाल इन दोनों के बीच 79 रोनोकिश महत्पुन शाजिदारी हुई बिहार को चौथा जटका अनिमेश कुमार के रुप में लगा हुए 102 गिंद पर 33 रन मना कर पवेलियन लोटे इसके बाद पारी को हर्शित आनंद और बिराट पांडे ने आगे बढ़ाया बिराट पांडे अपने अर्थ सतक के करीब थे तो उन्हें बिभच्छी गिंदवाज आस्तोस मनांडी ने आसिजवाज स्वैन के हाथों कैच करवा दिया इसके बाद एक बार फिर बिहार की पारी लड़ खड़ा गई पर हर्शित आनंद ने एक छोड़ पर घूटा गाड़े रखा और सूज भूज भरी बैटिंग करते हुए तेज खेला और पहले दिन का खेल खत्म होने तक पारी का स्कोर 9 विकेट पर 185 रन पहुंचा दिया हर्शित आनंद 90 गेंदों में 8 चौका वाद 3 छका की मदद से 94 रन बनाकर क्रीच पर जम्य हैं वहीं उनका शात मुहम्मद इजहार 10 रन बनाकर दे रहे हैं उडिशा की ओर से आस्तोस मरांडी ने 41 रन देकर 5 विकेट चटका है जबकि आदित के जैसिंग, शायदीप मुहत पात्रा, रितेश प्रिदरशन और सोवन देव बहरा ने 1-1 विकेट चटका है इससे पहले उडिशा ने पहले दिन के 8 विकेट पर 237 रन से आगे खेलना सुरू किया, पहले दिन के नावाद 75 रन से आगे खेल रहे हैं शिरहांस भारदवाज अपने शतक के करीब थे कि उन्हें आदित ने हरसित के हाथों कैच करवाया करें विकेट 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 बाद। झाल